कर दोस्तों आज हम इस वीडियो में आपके साल डिस्कस करेंगे क्रिस्टेलाइन सॉलिड में कितने टाइप्स के डिफेक्ट हो सकते हैं मतलब कि टाइप्स ओफ डिफेक्ट इन क्रिस्टेलाइन सॉलिड क्योंकि अगर crystalline solid में defect आ जाते हैं तो यह है उस particular solid की mechanical properties, electrical properties और chemical properties को influence कर सकते हैं तो बात करते हैं कि crystalline जो solid है उसमें कितने type के defect आ सकते हैं सबसे पहला है point defect उसके बाद line defects, surface defects और volume defects जो point defects हैं यह solid में किसी atom के miss होने के कारण आ सकते हैं extra atom होने के कारण आ सकते हैं या फिर कोई atom displace हो जाए उसके कारण यह defect आ सकता है और यह zero dimensional defect होता है और इसकी further categorization इस प्रकार से है कि जो point defect है वो भी अलग-अलग type का होता है जैसे vacancies, substitutionals, impurity, interstitial defects, frankal defects and stoky defects तो यह कुछ point defect के type है उसके बाद है line defect जो line defect है यह है जो atom का extra plane है उसके edges के involve होने के कारण आता है यह दो प्रकार का होता है edge dislocation और screw dislocation उसके बाद है surface defect जो surface defect है यह जो crystal का जो external surface होता है उसकी जो adjacent crystal होते हैं उनके बीच में अगर imperfection आ जाए तब यह defect आ सकता है यह भी तीन type का है grain boundaries, tilt boundaries और twin boundaries और जो surface defect है यह two dimensional होता है और जो line defect है यह है one dimensional होता है और उसके बाद है volume defect जो three dimensional defect होता है volume defect basically अगर हम बात करें जब जो FCC और HCP metal होते हैं उनमें जो close packed plane होते हैं और उनकी जो stacking sequence है अगर उसमें small dissimilarity भी आ जाए उनके बीच में तो तब भी volume defect exist करता है जो volume defect है उसमें void है, crack और stacking fault है, inclusion है, precipitate है तो यह बहुत सारे जो defect हमने discuss किये यह अलग-अलग type के defect हैं जो crystalline solid में आ सकते हैं और इनका अलग-अलग कारण होता है आने का और यह हमारा जो solid material है उसकी property को influence करते हैं तो दोस्तों आज हमने इस वीडियो में जाना types of defect in crystalline solid और इन सभी defects को हम हमारी जो अगली वीडियो हैं उसमें one by one detail में discuss करेंगे अगर आप कोई वीडियो अच्छा लगा आप इसको like कर सकते हैं, share कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ, students के साथ और चैनल को subscribe करना ना भूलें, जल्दी हाजर होतें एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद आपका दिन सुब रहे कर दोस्तों के साथ